नमस्कार आप देख रहे हैं सेहत मंध नुसके मैं हूँ आपके साथ सुमन आरनेगी दोस्तों अगर आप अमरूत खाने के शौकीन है तो आपके लिए अच्छी खबर है सर्दियों में अमरूत खाने के बहुत जादा फाइदे हैं डाविटीज से लेकर दिल के मरीजों के लिए ये फाइदे मन्द है अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो भी अमरूत को आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं इसमें मौजूत पोशक तत्व और साथी इसके फाइदे इसे सर्दियों में बेस्ट फल बनाते हैं जानिये इस वीडियो में सर्दियों में अमरूत खाने के फाइदे वहीं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स्वाइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्स्वाइब करे और बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले ताकि आपको कब्स की परिशानी से बजाता है साथ ही इसमें होता है प्रोटीन कब्स की परिशानी तब होती है जब डाइट में कम फाइबर लिया जाता है तो उससे कब्स की समस्या हो जाती है अगर आप सर्दियों में अमरूत खाते हैं तो इससे आपका पाचन सही रहेगा क्य इसलिए एक अच्छे पाचन के लिए रोज सुभा अमरूद खाए वहीं अमरूद में होता है प्रोटीन और मेगनिश्यम जो तनाव को दूर करने के लिए एक बहतरी इंतत्व है इस वल को अगर आप रोजाना खाते हैं सर्दियों के मौसम में तो आपकी इम्मूनिटी कोश रहे हैं तो आप अमरूद को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं साथ यह थारोइट को भी कंट्रोल करता है आज के दौर में सेहत सब कुछ एक अच्छी सेहत के लिए इम्मूनिटी का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है हर दिन टेम्परेशर में लगातार उतार च अमरूद खाते हैं सर्दी के मौसम में तो आप फ्लू जैसे संक्रमन से दूर रह सकते हैं क्योंकि इसमें होता है विटामिन सी अमरूद का ग्लैसेमिक इंडेक्स भी काफी कम होता है जिसका मतलब इसे खाने से ब्लड शुगर का स्तर बढ़ता नहीं है इसमें फाइबर भ हमने बात की अमरूद की सर्दियों में अमरूद कैसे है एक बेस्ट फर्द के आपने जाना यह वीडियो आपो कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं अगर आप हमसे कुछ और जाना चाहते हैं किसी फॉल के बारे में या किसी हर्प के बारे में या किसी स्पाइस के में तो आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं आज इस वीडियो में इतना ही खुश रहें तंद्रूस रहें नमस्कार